थम्नेल यह एक ऐसा वर्ड है जो सुनने में छोटा सा लगता है बट इसका वैलू इतना है कि तुम्हारा अगर यह अच्छा नहीं है तो तुम्हारे व्यूज भी अच्छे नहीं आने वाले इस वीडियो का एंड तक जोड़ से देखना क्योंकि इस वीडियो में तुम्हें एक थम्नेल को क्रियेट करने से लेकर उसकी कलर ग्रेडिंग तक का फुल प्रोसेश इसी वीडियो में मिलने वाला है तो थम्नेल में कौन-कौन सी मिस्टेक्स आपको नहीं करनी चीए उसके आपके सामने जो पर ऑप्षण आया कस्टम साइच का उस पर किलिक कर देना है एंड वीर्थ अंड है आपको डालना है 19 20 एंड टैनेटी पी ठीक है तो फिर उसके बाद आपको के लिएट निव डिजाइन पर किलिक करने के बाद आपका जो कैन्वस और चुरू हो जाएग गताने एंड उसके बाद जो एलिमेंटों से ले लेना है तो यहां पर एक कोर्ट का पहिंग है से सिंप्ली एड कर लेते ठीक है तो यहां पे एड to page कर देता है एक टू पेज करने के बाद यहां पर जो हमारा इमेज इब आ चुका है आप इसको इस तरीके से कौर्णर में ट्रैक करके लाना है and इस corner को पकड़ के से fully screen कर देना है fully screen करने के बाद आप इसमें हम थोड़ा सा blur effect लगाएंगे blur effect को लगाने के लिए आपको नीचे effects का option मिल जाएगा उस पर simply click कर देना है क्लिक करने के बाद यहां पर थोड़ा प्रोसेसिंग होगा और उसके बाद जो side में एफेक्टس के option उसमें चले जाना है और उसमिन जाने क бой सायड में स्क्रोल करने पर आपको blur का option मिल जाएगा उस पे क्लिक करदेना है एंड उस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको जो सेटिंग से उनको ब्रस साइज को आपको फूल कर देना है एंड ब्लर अपने हिसाप साप रख सकते हो तो यहां पर मैं कर देता हम 14 टी है कट वाले option पर क्लिक करने के बाद यहां पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा एंड आपका जो ब्लार इफेक्टर वह अपलाई हो जाएगा तो यहां पर हमारा जो ब्लार इफेक्टर वह अपलाई हो चुका है अब इसमें जो हमारा character का PNG है उसे हम एड़ करेंगे तो न झाले प्रिंगे के बाद इसे सेंटर में ले लेना है उसके बाद आपको एफेक्ट्स में चले जाना है कि उसके बाद नीचे जाने के बाद आपको कणरग और को आपको orange color को select कर लेना ठीक है तो यहां से orange color को select कर लेते हैं जो जो screen पर कर देना है तो यहाँ पर जो यह थोड़ा ज्यादा है तो इसको कम करेंगे तो उपर हिऊपर आपको size का option मिल जाएगा उसे simply आपको तरीके से कम कर देना है तो यहां पे हम 8% रखते हैं एंड उसके बाद आपको कट वाले option पे क्लिक कर देना है तो यहां पर हमारे स्ट्रोग अपलाई हो चुक है तो अब इसमें टैक्स को अड़ करने के लिए प्लस थाइगन पर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद टेक्स पे एड स सकते हैं यहां पर लिखने के बाद को सरकते हैं लिखने के बार है जो लिखने के खरके किली करने उसके बाद आपको साइगे उनमें से आपको लेना है एंट अप्र फॉंट ठीक है तो इसे एंदर आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर फॉंट अपलाई हो चुका है अब उसके बाद कट वाले ओप्शन पर क्लिक कर देना है एंट टेक्स को इस तरीके से बढ़ा कर लेना है उसके बाद आपको साइड में स्क्रोल करना है एंड यहां से आपको कलर को पिक करना है कलर में आपको जो है यह वाला कलर पिक करना है जो आपको कोड का पी एंग उसका थीम कलर ठीक है तो यहाँ पर इसे हम एड़ कर लेता है एंड उसके बाद आपको आके स्क्रोल करना है and effects में चले जाना है effects में जाने के बाद आपको last में एक neon का effect मिलेगा इस तरीके से तो इससे simply add कर देना है इसको add करने के बाद इसके settings के अंदर चले जाना है and intensity को full कर देना है full करने के बाद इसे cut कर देना है cut करने के बाद आपको इस text को इस तरीके से बड़ा करने के बाद इस तरीके से adjust करने के बाद आपको side में स्क्रॉल करना है and end में आने के बाद आपको layers का option मिलेगा layers की option पे click कर देना है and जो text के side में 6 dots दिखे रहे हैं उनको simply hold करके रखना है and is text को drag करके character के लिए जाना है एंड उसके बाद elements में चले जाना है elements में जाने के बाद उपर search में आपको type करना है arrow ठीक है तो यहाँ पर arrow मैंने लिख दिया है एंड उसके बाद जो आपको search कर लेना है तो यहाँ पर काफी सारी arrow आच चुकी है बट आपको जो graphics वाला option उस पर simply click कर देना है एंड उसके बाद जो आपको arrow find करना है तो मैंने जो arrow use किया तो आपको नीचे मिल जाएगा तो यहाँ पर नीचे जाके तो यह arrow मैंने यूज किया तो इससे मैं यहाँ पर pick कर लेता हूं पिक करने के बाद आपको नीचे color वाला option मिल जाएगा उस पर simply click कर देना है एंड इसी color को apply कर लेना है color को apply करने के बाद यहाँ पर इसे थोड़ा सा इस तरीके से चोटा करेंगे एंड इस corner में जूम करेंगे करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से एड कर लेना है एंड करने के बाद इस तरीके से तोड़ा सा रोटेट कर लेना है रोटेट करने के बाद इस तरीके से जो है एड कर लेना है फिर आपको एंड में स्क्रोल करना है और वापने के बाद आपको इसी तरीक के itि के वोल्टके रखना है जो टैक्स है उसके नीचे दे जैना है तो टैक्स लिक्राइवते वाइक इसे टाक्स के ए要ड़ करेंगे लीए फिसे इंदर एंसे आप एम今े एड करेंगे क्लिक करने के बाद वापिस से टेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इस बाद को यहां और कड़ने के बाद आपको इक प्रेटिक करने के बाद आपको मैंने सबया नियुकस के अई Starting sk toddler कर देना गेड़ने के बाद आपको इसका अंदर तो क्रेज्ट कम रीड आने के बाद आपको इसका कलर कर देमाला रैट यहांप कर देना है वाइट करने के बाद इसे भी कट कर देना है एंड उसके बाद आपको चले जाना है वाप इस एफेक्ट का अले ऑप्शन में एफेक्ट वाप्शन में जाने के बाद बैक्राउंड वाली सैटिंग्स के अंदर चले जाना है एंड उसके बाद इस प्रिट लिखा ह जो इसका size बड़ा चोटा कर सकते हो तो यहां पर हम इतना जो है एक दम ठीक है तो ठीक है उने के बाद आपको करना है उपर यहां पर copy all option उस पर simply click कर देना है copy all option पर click करने के बाद इसको edit करना है जो color इपर आमने color हमको जो है opposite कर देना है तो effects में चले जाएंगे एंड background वाली settings में जाने के बाद red color को देना है white white color मैंने यहां पर कर दिया है and जो text color उसे तो यहां पर एंडर जो text color उसे कर दाता हूं red तो यहां पर जो text color वो तो जोड़ा सा करेंगे पस जाना छोत्त कर लेना है दूसके बाद सकी यहां पर प्राइब वहां में यहां पर पने बूप कर लेगे तो है वहां में गाला है तो अब ग्लोथा ठूक है ब्टम को थोड़ा और भूची है तो उसके लिए आपको प्लस iकन पे क्लिक कर दशाओं करना है ऐंड ऐलिमेंट मींट में चल्ले जाना है उपर शॉटकर लेता हूं फ्लेयों है नहीं क्लिक करने के बाद अपको रुप्षिक् hommes वाला option पे क्लिक कर दोना है क्यांा पर छेते नम्बर पर मिल जाएगा घ्ल फेल हमाने जर्ट मेरे शकर आपको तरीके से च्छाए गड़नी आठीक है तो इस तरीके से इसे बड़ा कर ले ना है यहां कुल इसका ने लोगी हो चुका है आप इसमें हम जो है color grading करते हैं तो इसे save करने के लिए आपको पर इस तरीक से download वाल आइकन पर click कर देना है एंड आपका जो image हो saver ने start हो जाएगा तो thumbnail को मैंने आप लाइट रूम application में add कर लिया है आपको नीचे edit वाले option पर click कर देना है and light वाले option में चले जाना है तो अगर आपका exposure कम लग रहा है तो आप थोड़ा बढ़ा सकते हो but हम थोड़ा सा adjust कर लेंगे contrast को थोड़ा सा बढ़ा जाना है 25 के आसपास एंड उसके बाद highlight कर देना है अलका सा shadows को कम कर देना है and white को भी कम कर देना है ही अधे जिस चलर करना है मिक्स वाले option पर क्लिक कर देना है यह अधे मिक्स कर देना है कर देना है तो उसके बाद कर देना है तमनेल में तें नहीं पर सेंट सेंट को कर देना है और एए तरिदा सेंट दोनों में noise and color noise दोनों के अंदर ठीक है 20% एंड उसके बाद आपको वापिसा जाने कलर में and temperature को आले option को माइनस 5 कर देना है तो इस तरी कि जो आपको फुल प्रोसेस चीए तो मैंने इसको पर पहले वीडियो बना रखा है तो आप उसे जाकर देख सकते हो तो इसी तरी किसे तुम भी अपना thumbnail create कर सकते हो and कोई problem हो तो यहाँ पे मैंने एक नए इस्टाइडी बना लिया है तो उसका link आपको description box में देखने को मिल जाएगा तो जाकर DM कर सकते हो and आज की वीडियों बस इतना ही मिलते है किसी नई topic के साथ तब तक के लिए बाई